एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SINGH AUTO ZONE के नए एपिसोड में। दोस्तों, हम जानते हैं कि ऑलरेडी भारत में टाटा मोटर्स और महिंद्रा एंड महिंद्रा electric vehicle में बेस्ट अपना जो भी उनका बेस्ट है वो दे रहे हैं। और हम ऑलरेडी जानते हैं कि पिछले साल 2020 में जो ऑटो एक्सपो हुआ था, वहाँ पर महिंद्रा इलेक्ट्रिक ने अपना एक नया स्केलेबल 350 वोल्ट का electric vehicle प्लेटफॉर्म को डेब्यू किया था। स्केलेबल मीन्स इसको हर तरह के व्हीकल साइज में इस EV प्लेटफॉर्म को फिट किया जा सकता है। इसी से जुड़ा एक नया अपडेट आया है जो आपके साथ यहाँ शेयर कर रहा हूँ। बड़ी ऑटो कंपनीज जिसमें टाटा मोटर्स भी शामिल है, हुंडई, अशोक लेलैंड, रेनॉल्ट के अलावा कई ग्लोबल कंपनीज वो इंटरेस्टेड है अक्वायर करने के लिए महिंद्रा इलेक्ट्रिक का 450 वोल्ट का EV प्लेटफॉर्म। अब समझते हैं कि रेस क्यों लगी है। पहली बात, ये अपने आप में एक बेहतरीन EV प्लेटफॉर्म है और अभी हम सब जानते हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि फ्यूचर इज़ electric. आने वाले फाइव टू सेवन ईयर्स में काफ़ी ज़्यादा जो सेल है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की वो भारत में बढ़ेगी, इसमें भी कोई शक नहीं है। लेकिन उस पाँच से सात साल तक आ, कैसे रहेगा सिस्टम, लाइक अगर हम बात करें इन्वेस्टमेंट की तो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट रहती है आर एन डी में। अगर electric vehicle आपने एक प्लेटफॉर्म डेवलप करना है तो बहुत ज़्यादा टाइम भी लगता है, इन्वेस्टमेंट तो बिल्कुल है उसमें, आर एन डी करने में टाइम लगता है काफ़ी ज़्यादा। ऊपर से जो electric vehicle की सेल है भारत में बहुत कम है, एक परसेंट से भी कम ये सेल हम कहेंगे। तो ज़्यादा प्रैक्टिकल से नहीं रहता कि इतना ज़्यादा टाइम भी लगेगा, इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ेगा, फिर आपको सेल भी नहीं मिलेगी। जबकि महिंद्रा इलेक्ट्रिक काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट ऑलरेडी कर चुका है, उनकी प्लानिंग है आने वाले सालों में सतारह सौ करोड़ तक वो और इन्वेस्ट करेंगे अपने electric electric vehicle बिजनेस में। और तो और 500 करोड़ रुपए उनको नया जो आर एन डी सेंटर खोला है बेंगलुरु में, वहाँ भी इन्वेस्ट किया जाएगा। तो ऐसे में अच्छा रहेगा इन कंपनीज के लिए कि वो महिंद्रा इलेक्ट्रिक का स्केलेबल 450 वोल्ट का EV प्लेटफॉर्म को यूज़ करे, उसको उसी के ऊपर जो उनकी अपने मॉडल की बॉडी है उसको फिक्स करे। इसमें लो कॉस्ट रहेगा, रीजनेबल प्राइस भी रहेगा। इसमें बिल्कुल महिंद्रा इलेक्ट्रिक का तो फ़ायदा है, उन कंपनीज का भी जो आने वाले टाइम में electric vehicle लॉन्च करना चाहती है उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। दोस्तों, ये जो वीडियो आप देख रहे हो साथ साथ ये बिल्कुल ऑटो एक्सपो में ही मैंने शूट किया था। और जो अपकमिंग महिंद्रा इलेक्ट्रिक की X U V three hundred electric है वो भी इसी प्लेटफॉर्म पर बेस रहेगी। एक्स यू वी थ्री हंड्रेड के अलावा आने वाले समय जो भी महिंद्रा इलेक्ट्रिक के इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लॉन्च किए जाएंगे वो इसी प्लेटफॉर्म पर बेस्ड रहेंगे। ये महिंद्रा एंड महिंद्रा इलेक्ट्रिक की जो आर एन डी है, जो टीम है, जिन्होंने मेहनत की है, ये उसी का नतीजा है कि बाकी सभी ऑटो कंपनीज जो बेशक इनसे बड़ी कंपनीज है, अगर ग्लोबल बात करें उनकी रीच ज़्यादा है, वो एमएनसी है, दुनिया भर उनके प्रोडक्ट सेल होते हैं, बट फिर भी वो महिंद्रा इलेक्ट्रिक की तरफ देख रही हैं अपने electric vehicle को लॉन्च करने के लिए। और ये ये दोस्तों वाकई ही बहुत बहुत बड़ी बात है। तो बड़ा सा थम्स अप है यहाँ महिंद्रा इलेक्ट्रिक, महिंद्रा and महिंद्रा group के लिए, आनंद महिंद्रा जी के लिए। तो ये था आज का ओवरऑल अपडेट। आपका क्या कहना है इस वाक्य पर, अपने कमेंट ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।